हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online ITI पर। दोस्तों, कुछ दिनों पहले हमने Yantra india limited द्वारा आगे आने वाली apprenticeship की vacancy की जानकारी आप सभी को दी थी। दोस्तों, Yantra india limited द्वारा आज फाइनली apprenticeship की इस vacancy का Notification जारी कर दिया गया है। ये vacancy पांच हजार तीन सौ पिचानवे पदों पर ITI और नॉन ITI यानी केवल दसवीं पास स्टूडेंट्स के लिए जारी की गई है। ITI वालों के लिए अलग पद निकाले गए हैं और नॉन ITI वालों के लिए अलग पद निकाले गए हैं। और सबसे खास बात इस vacancy में यह रखी गई है कि इसमें सिलेक्शन के लिए किसी प्रकार का कोई एग्जाम नहीं होगा। आप लोगों का जो आपकी ITI या फिर दसवीं, अ, की जो परसेंटेज है उसके आधार पर ही सिलेक्शन इस vacancy में किया जाएगा। साथ ही इसमें जो आपको apprenticeship की ट्रेनिंग का मौका मिलेगा वो Yantra india limited के अधीन आने वाली जो Ordnance factories है, जो भारत के कई राज्यों में कई स्थानों पर है, वहीं पर दिया जाएगा। तो स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में इसी vacancy के Notification की जानकारी हम आपको देने वाले हैं। साथ ही इसमें अप्लाई करने के प्रोसेस और कितने, अ, पोस्टों पर vacancy निकाली गई है, किस लोकेशन पर, किस Ordnance factory पर कितने पद निकाले गए हैं, सारी जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलेगी। तो स्टूडेंट, बिना देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अगर आप ये Notification डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे TELEGRAM group से आप डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो स्टूडेंट, ये जो vacancy निकाली गई है apprenticeship की, इसमें कुल पांच हजार तीन सौ पिचानवे पद निकाले गए हैं और ये जो पांच हजार तीन सौ पिचानवे पद है इसमें तीन हजार पांच सौ आठ पद ये ITI वालों के लिए है और एक हजार आठ सौ सत्तासी पद नॉन ITI यानी केवल दसवीं पास कैंडिडेट्स के लिए निकाले गए हैं। इस vacancy में अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो online रखा गया है, आपको online इसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा। Online अप्लाई करने के लिए जो ऑफिशियल वेबसाइट है उससे आपको अप्लाई करना पड़ेगा। आप सभी की सुविधा के लिए इस ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, जिससे कि आप सीधा online अप्लाई कर पाएंगे। इस vacancy के लिए जो online form है वो सत्ताईस फरवरी दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हो जाएंगे और इस vacancy के लिए फॉर्म अप्लाई करने की अंतिम तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार तेईस रखी गई है। ठीक है स्टूडेंट, आप सभी की सुविधा के लिए online form भरने के पूरे प्रोसेस पर भी हम वीडियो जरूर बना देंगे। एज लिमिट की अगर बात करी जाए तो मिनिमम पंद्रह वर्ष के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जिनकी अधिकतम आयु अगर चौबीस वर्ष के अंदर है तो इसमें वो फॉर्म भर सकते हैं। तो पंद्रह से चौबीस वाले कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एससी एसटी के कैंडिडेट को अधिकतम आयु सीमा में पांच वर्ष की, ओबीसी के कैंडिडेट को तीन वर्ष की, वहीं फिजिकली हैंडीकैप को दस वर्ष की इसमें छूट दी गई है। इस vacancy में अगर बात करें क्वालिफिकेशन की तो सबसे पहले नॉन ITI वाली जो पोस्ट है उनमें अप्लाई करने के लिए आपको केवल माध्यमिक यानी केवल दसवीं पास होना जरूरी है और दसवीं में आपके मिनिमम पचास प्रतिशत अंक होने चाहिए। साथ ही आपके मैथमेटिक्स और साइंस विषय आपकी दसवीं कक्षा में होने चाहिए और उनमें पचास प्रतिशत अंक होने चाहिए, तभी आप नॉन ITI वाली जो पोस्ट है उसमें अप्लाई कर पाएंगे। अगर बात करें ITI पास वाले कैंडिडेट्स के लिए vacancy की, तो इसमें एनसीवीटी और एससीवीटी दोनों कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। आपके आईटीआई में मिनिमम 50% होना अनिवार्य है और साथ ही दसवीं में भी आपके मिनिमम 50% होना अनिवार्य है, तभी आप इस vacancy के लिए अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, इसमें मैं आपको बता दूं कि मैंने जैसे आपको बताया कई सारी पोस्टों पर, कई सारी लोकेशन पर vacancy निकाली गई है, लेकिन आप केवल एक ही Ordnance factory में ए, एक ही फॉर्म को भरकर अप्लाई कर सकते हैं और उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। अप्लाई करने के प्रोसेस के बारे में मैंने आपको बताया, आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर करियर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और यहीं से आप online form भर पाएंगे। आगे बात करते हैं इस vacancy में फॉर्म भरने के लिए आपको जो डॉक्यूमेंट स्कैन करने पड़ेंगे उसमें आपको आपके आधार कार्ड, आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की मार्कशीट्स, आपके जो आपके कास्ट सर्टिफिकेट्स हैं, आप अगर फिजिकली हैंडीकैप्ड कैटेगरी में अप्लाई करना चाहते हैं वो आपका फोटो, सिग्नेचर ये आपको स्कैन करके रखने होंगे और इसी के आधार पर आप आपका फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। अब बात करते हैं इस vacancy में सिलेक्शन के प्रोसेस की। इसमें नॉन आईटीआई और एक्स आईटीआई यानी आईटीआई वाले पोस्टों पर आ, आपका सिलेक्शन का प्रोसीजर अलग-अलग रहने वाला है। सबसे पहले जो नॉन आईटीआई यानी 10th पास वाले कैंडिडेट है उनको, उनका जो सिलेक्शन है वो बिना किसी एग्जाम के, केवल उनकी दसवीं की जो मार्क्स है, दसवीं में जो उनके अंक उन्होंने प्राप्त किए हैं, दसवीं की जो परसेंटेज है उस आधार पर उनका सिलेक्शन किया जाएगा, उसी आधार पर उनकी मेरिट बनाई जाएगी। जिन कैंडिडेट्स के दसवीं में ज्यादा अंक होंगे उनका सिलेक्शन कर लिया जाएगा। इसी तरीके से आईटीआई वाले पोस्टों पर भी कोई एग्जाम नहीं होने वाला है। आईटीआई वाले पोस्टों पर आईटीआई की परसेंटेज और टेंथ की परसेंटेज के आधार पर एक मेरिट बनाई जाएगी और सर्वाधिक अंक वाले कैंडिडेट का सिलेक्शन भी आईटीआई वाली पोस्टों पर कर लिया जाएगा। आगे बात करते हैं ड्यूरेशन ऑफ पीरियड यानी ट्रेनिंग, यानी जो ये apprenticeship की ट्रेनिंग है इसमें आपको कितने दिनों तक apprenticeship का मौका दिया जाएगा। तो यहाँ पर ऐसा कोई स्पेसिफिक टाइम नहीं दिया गया है, फिर भी मैं आपको बता दूं नॉन आईटीआई और आईटीआई वाले कैंडिडेट्स को एक वर्ष तक apprenticeship का मौका दिया जा सकता है मिनिमम, इससे ज्यादा भी ये बढ़ सकता है। आगे बात करते हैं इसमें सेलेक्ट होने के पश्चात मिलने वाले स्टाइपेंड की। इसमें सेलेक्ट होने के पश्चात आपको हर महीना स्टाइपेंड दिया जाएगा, यानी आपको भत्ता दिया जाएगा। ये कोई परमानेंट vacancy नहीं है, ये केवल एक apprenticeship की ट्रेनिंग है जिसको करने के बाद आपको apprenticeship का सर्टिफिकेट मिलेगा जो कि आगे आने वाली परमानेंट vacancy में आपको काम आने वाला है। साथ ही आपको किसी भी प्राइवेट सेक्टर में अगर आप अप्लाई करते हैं तो भी ये सर्टिफिकेट आपके बहुत काम आएगा, क्योंकि कोई गवर्नमेंट सेक्टर से apprenticeship यानी एक अनुभव प्राप्त करना एक बहुत ही बड़ी चीज होती है। ठीक है, तो अगर बात करें स्टाइपेंड की तो नॉन आईटीआई वाले कैंडिडेट को छह हजार रुपए महीना स्टाइपेंड दिया जाएगा, वहीं आईटीआई पास कैंडिडेट को सात हजार रुपए प्रति माह का स्टाइपेंड यहां पर दिया जाएगा। आपका मेरिट लिस्ट में सेलेक्ट नाम आ जाने के बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा और फिजिकल मेडिकल टेस्ट होगा और इसी के बाद आपको फाइनली जो आपकी जो ज्वाइनिंग है वो दे दी जाएगी। अब बात करते हैं इसके आवेदन शुल्क की, तो ओबीसी और जनरल कैंडिडेट के लिए दो सौ रुपए प्लस जीएसटी इसमें आवेदन शुल्क लगने वाला है। साथ ही एससी, एसटी, वीमेन और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए मात्र सौ रुपए प्लस जीएसटी इसमें आवेदन शुल्क online form का लगेगा। ठीक है, आगे मैं आपको बता दूं, इस vacancy से संबंधित किसी प्रकार की सहायता के लिए यहाँ पे हेल्प डेस्क नंबर दिए हुए हैं, जिनमें आप ऑफिशियल आवर्स में कांटेक्ट कर सकते हैं और अपने समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, आगे मैं आपको बता देता हूं, इस vacancy में जो पोस्ट निकाली गई है, जो फैक्ट्री वाइज है, वो आप यहां पर नीचे की ओर देख सकते हैं इस PDF में। जैसे कि मैं आपको एक बता देता हूं, जो सीरियल नंबर एक पर चंडीगढ़ स्टेट की जो पोस्ट दी हुई है, यहां पर जो फैक्ट्री है ऑर्डिनेंस केबल फैक्ट्री चंडीगढ़ में। ठीक है, तो यहां पर आपको पोस्ट, जिन ट्रेड में पोस्ट निकाली गई है वो यहां पर पढ़ने को मिल जाएगी। जैसे कि नॉन आईटीआई वालों के लिए जो मशीनिस्ट की पोस्ट पर vacancy है उसमें कुल दस पद निकाले गए हैं। कैटेगरी वाइज इनका वर्गीकरण हम यहाँ पर देख सकते हैं। इसी तरीके से एक्स आईटीआई जो कि आईटीआई वालों के लिए पोस्ट है, उसमें मशीनिस्ट के छह पद है, फीटर के लिए आठ पद है। कुल चंडीगढ़ की जो ये फैक्ट्री इसमें पैंतालीस पदों पर पोस्टें निकाली गई है। इसी तरीके से आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश के जबलपुर में, मध्य प्रदेश के जबलपुर में एक और लोकेशन पर, और Ordnance factory इटारसी मध्य प्रदेश में, ordnance factory Khamaria Jabalpur, ordnance factory Katni Madhya Pradesh में, व्हीकल फैक्ट्री जबलपुर, महाराष्ट्र में पुणे, थाने, ऐसी इसी तरीके से कई सारे स्टेट में, महाराष्ट्र में तो काफी सारे स्टेट में, उड़ीसा में, तमिलनाडु में, तेलंगाना में, उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश के अलावा आप देख सकते हैं उत्तराखंड में, वेस्ट बंगाल में जो Ordnance फैक्ट्रीज है जहां पर आयुध का निर्माण या फिर सेना से संबंधित जो व्हीकल्स वगैरह बनाए जाते हैं, इन्हीं लोकेशंस पर आपका जो पोस्टिंग है, आपको इस में ट्रेनिंग का मौका दिया जाएगा। तो ये सारी सूची आप नीचे की ओर देख सकते हैं और उसी के आधार पर आप फॉर्म भर के अप्लाई कर सकते हैं। आपको केवल एक ही फैक्ट्री में एक ही पोस्ट पर आप अप्लाई कर पाएंगे। तो स्टूडेंट, उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी और ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर करें। साथ ही आईटीआई की इसी तरह की जॉब अपडेट्स को सबसे पहले पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हमें TELEGRAM पर जरूर ज्वाइन कर ले, साथ ही INSTAGRAM पर भी हमें फॉलो कर ले। तो स्टूडेंट, मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care.